हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam और काफी दिनों बाद आज मैं आपको बताने वाला हूं Spiderman 3 से रिलेटेड बहुत सारी अपडेट, कुछ लीक्स, कुछ रूमर्स और जो जो चीजें मुझे पता चली है इस हफ्ते के अंदर वो मैं कवर करने वाला हूं आज इस वीडियो में। वीडियो शायद थोड़ी सी लंबी हो सकती है but bear with me, watch till the end. Video को लाइक कर देना, आपके लिए बहुत मेहनत करता हूँ। सब्सक्राइब कर लेना अगर मन करता है तो comment सेक्शन में अपने व्यू जरूर बताना Spiderman 3 को लेकर। And now let's begin this video. सबसे पहले अपडेट की बात करें तो मूवी की शूटिंग खत्म हो चुकी है। मेरे ख्याल से इस मूवी की शूटिंग जो है वो अक्टूबर में शुरू हुई थी और अब मार्च के अंदर ये मूवी की शूटिंग खत्म हुई है। इतना ज़्यादा टाइम किसी वो मूवी को शूट करने में नहीं लगता। और ये रूमर हमारे सामने आ रहे हैं कि एक्चुअली में स्पाइडरमैन ये 3 नहीं होने वाली है। बैक टू बैक दो मूवी शूट की गई है, Spiderman 3 और स्पाइडरमैन 4। मेरे ख्याल से तो ऐसा ही है, लेकिन फाइनली जो शूटिंग है वो खत्म हो चुकी है। कास्ट के जो मेंबर्स हैं सारे के सारे अब घर जा चुके हैं। टॉम हॉलैंड घर पहुंच चुके हैं, जेंडेया घर पहुंच चुकी है, नेड लीड्स का जो कैरेक्टर है जेकब बैटलॉन वो भी घर पहुंच चुके हैं और अब वो आराम कर रहे हैं। कुछ दिनों बाद ही अब जो है नई नई अपडेट्स हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि फाइनली अब जो पोस्ट प्रोडक्शन काम है वो शुरू होने वाला है। टॉम हॉलैंड ने कहा था कि इस मूवी को फिनिश करने के बाद में मैं वेकेशन लेने वाला हूं, बट वो वेकेशन लेने से पहले इस मूवी का जो प्रोडक्शन है वो पूरा करके जाएंगे। साथ ही साथ अगर रीशूट के लिए उनको बुलाया जाएगा तो रीशूट के लिए भी उनको जाना पड़ेगा, तो इसलिए अभी 2 से 3 महीने तो वो कहीं नहीं जा सकते। हम ये बात जानते हैं कि फिलहाल तो जो सेट की गई है रिलीज डेट वो इसी साल की है, दिसंबर की, लेकिन ऐसा हो सकता है वो चेंज कर दिया और अगले साल कर दिया जाए। बिल्कुल ऐसा हो सकता है, आप मान के चलो कि ऐसा होगा ही होगा। तो शायद जो रिशूट्स के लिए टॉम हॉलैंड को बुलाया जाएगा और वहां पे वो रिशूट करेंगे। लेकिन अभी फिलहाल अपडेट ये है गाइस कि जो शूटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है, सारे के सारे जो मेंबर्स हैं वो अपने अपने घर पहुंच चुके हैं और फाइनली ये मूवी ऐसी बन चुकी है जिसका इंतजार हम काफी समय से कर रहे थे Spiderman 3 के लिए, और अब हमें कुछ ना कुछ तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो शूटिंग खत्म हो चुकी है। अगली लीक की बात करें तो गाइस, थोड़े दिनों पहले हमें एक क्रू मेंबर की मर्च देखने को मिली, जहां पर बहुत सारी चीजें हैं, अगर आप उनके बारे में बात करो ना तो ऑब्वियसली से पता चल जाता है कि स्पाइडरवर्स आने वाला है। हमें देखने को मिला एक कैरेक्टर है जो भी एक बंदा है जो ऑन the set काम करता है। मूवी खत्म होने के बाद में उसको थोड़ा सा मर्च मिला था। अब हम देख सकते हैं यहाँ पे उसको एक टी शर्ट मिली है, उस टी शर्ट के ऊपर हमको देखने को मिल सकता है andrew garfield का सूट। अब इसको फर्स्ट टाइम देखने के बाद में आप कोई भी समझ जाएगा कि भैया इसका मतलब यह है कि Spiderman No Way Home के अंदर हमें andrew garfield देखने को मिलेगा। साथ ही साथ इस टी शर्ट के ऊपर 2-3 चीजें और भी हैं, वो भी हम देखते हैं। लेफ्ट कॉर्नर के अंदर अगर आप नीचे देखेंगे तो वहां पर लिखा है स्टिल्स, लेकिन स्टिल्स के अंदर वही फॉन्ट यूज किया गया है जो सैम रेमी अपनी स्पाइडरमैन मूवीज के लिए करते थे, यानी स्पाइडरमैन 1, स्पाइडरमैन 2 एंड spider-man 3 tobey maguire movies का। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं andrew garfield का हमें देखने को मिल गया और साथ ही साथ लोअर लेफ्ट के अंदर हमें tobey maguire का हिंट देखने को मिल गया और यहाँ पे लिखा है फिल्म क्रू 2020 टू 2021। अब इसको देखने के बाद में कोई भी कह देगा कि भैया इससे कंफर्म हो चुका है स्पाइडरवर्स, लेकिन जो बंदे ने अपलोड किया था फर्स्ट ऑफ ऑल उस बंदे ने अपना अकाउंट डिलीट कर दिया, अपना अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया और उसके बाद बंदे ने जो है एक तरह से ट्वीट करके ये बोला कि मैंने अपना जो अकाउंट है वो डीएक्टिवेट इसलिए कर दिया था क्योंकि मुझे बहुत सारे मैसेज आ रहे थे और ये जो टी शर्ट आपको देखने को मिली है ना, टी शर्ट के ऊपर जो स्पाइडरमैन की इमेज आप देख सकते हैं वो गूगल पे से ली गई थी और तुम लोग ज्यादा ही सोच रहे हो, लेकिन मेरे हिसाब से ये जो गाइस comment किया गया है, ट्वीट किया गया है ना, ये सोनी और मार्वल ने एक तरह से मार्केटिंग टेक्निक का इस्तेमाल करके फेक ट्वीट करवाया है ताकि लोगों के अंदर हाइप भी बन जाए और किसी को पता भी ना चले कि एक्चुअली में स्पाइडरवर्स आने वाला है। मेरा ये मानना है कि ऐसा हुआ है कि सोनी और मार्वल वाले ने इस बंदे को बोला था कि आप ये चीज़ सामने लीक कर दो, क्योंकि आप ये बात जानते हैं आजकल जो कंपनीज है वो इनडायरेक्ट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी अपनाती है, मीम्स अपनाती है और ऐसी चीज़ें अपनाती है जो जल्दी वायरल हो जाए। तो यहाँ पर ये बंदा बोल रहा है कि मैंने जो है वो फोटो ऐसे ही ट्वीट कर दी थी और तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो। मेरे ख्याल से सिर्फ और सिर्फ डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है और ये बंदा फिलहाल झूठ बोल रहा है। और ऑब्वियसली इस मूवी के अंदर Andrew Garfield and Tom Holland होने ही वाले हैं, साथ साथ tobey maguire भी होने वाले हैं। बस इसको पता नहीं था, शायद इसने गलती से ट्वीट कर दिया या फिर ये जानबूझ के किया गया है। और हमें फ्यूचर के अंदर वापस से जब ये चीजें देखने को मिलेगी, यानी tobey maguire andrew garfield के अनाउंसमेंट देखने को मिलेगी, तब हमें एकदम झटका लगने वाला है। क्योंकि अभी तक जितनी भी चीजें हमारे सामने आई हैं, कितनी बार टीज हो चुका है कि वो दोनों इस मूवी के अंदर हैं, लेकिन ऑफिशियली अभी तक सोनी ने, मार्वल ने कुछ भी नहीं कहा है। हालांकि अगर आप गौर से सुनेंगे ना उनकी बातों को, तो उन्होंने डिनाई नहीं किया है, यानी उन्होंने मना नहीं किया है, लेकिन उन्होंने बस ये कहा है कि ये सब रूमर्स जो है वो कंफर्म नहीं है और इस मूवी को आने में भी बहुत टाइम है, तो उससे पहले आराम से अनाउंसमेंट कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया था अपने इंस्टाग्राम पे, by the way Instagram follow कर लो अगर आप नहीं कर रहे हो तो, अभी तक फॉलो कर लो उसको, क्योंकि इसी पे मैं अपडेट देता हूँ, हर चीज़ की वीडियो नहीं बना सकता, हैशटैग सेल्फ प्रमोशन। तो वहां पर इंस्टाग्राम पे मैंने आपको बताया था कि tobey maguire और Andrew Garfield Good Morning America पे जाके कर सकते हैं अनाउंसमेंट Spiderman 3 की। वहां पे वो सिंपली जाएंगे और टॉम हॉलैंड उनको सरप्राइज करेगा या फिर वो एक दूसरे को सरप्राइज करेंगे और दुनिया को अनाउंस कर देंगे स्पाइडरमैन के रूप में वो वापस आ रहे हैं। और वो जो मोमेंट होगा ना, वो पूरा का पूरा जो इंटरनेट है वो ब्रेक कर देगा। तो मैं इसके लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। इस क्रू मेंबर की टी शर्ट को देख के तो कुछ ऐसा ही लग रहा है कि स्पाइडरवर्स होने वाला है, बट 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 अगर 99% हम इस बात पे बिलीव करें कि स्पाइडरमैन होने वाला है इस मूवी के अंदर सारे के सारे, तो एक परसेंट गाइस डाउट मन में रखना पड़ेगा कि शायद ऐसा कुछ नहीं होने वाला है और सिर्फ और सिर्फ एक ऑनेस्ट लीक है जो कि हमारे सामने आ गया। किसी से गलती हो गई है, उसने टॉम हॉलैंड के सूट की जगह andrew garfield का सूट चिपका दिया, लेकिन मुझे लगता नहीं कि मर्च बनाने में इतनी बड़ी गलती हो सकती है। तो 99% आप मान के चलो कि शायद इससे कंफर्म हो चुका है, बट 1% डाउट अभी भी लेके चलो, क्योंकि राल्फ बोनर वाले सिचुएशन से, वांडा विजन से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है। और अब इस बात के बारे में कहना कि स्पाइडरवर्स इस मूवी के अंदर होने वाला है, श्योर नहीं है। अगले लीक की बात करें गाइस, तो यहाँ पर हमारे andrew garfield के जो स्टंट मैन है, जो उनके स्टंट प्ले करते हैं स्पाइडरमैन मूवीज के अंदर, यानी अमेजिंग स्पाइडरमैन के अंदर जिन्होंने काम किया है, उनका नाम है विलियम स्पेंसर। उन्होंने थोड़े दिनों पहले इंस्टाग्राम पे एक फोटो डाली जहां पर वो एक ब्लू स्क्रीन के आगे खड़े थे और शायद वो किसी सेट की इमेज थी। यहां पर जो है उन्होंने एक बहुत ही बड़ी मिस्टेक कर दी, वो ये है कि फर्स्ट ऑफ ऑल किसी एक बंदे ने कमेंट्स में उनसे पूछा कि क्या ये Spiderman 3 यानी स्पाइडरमैन नो वे होम का सेट है, तो उन्होंने इस comment को लाइक कर दिया। अब लाइक कर दिया, बस इतने से हमें कंफर्म हो गया सारे के सारे फैंस को कि स्पाइडरवर्स होने वाला है। लेकिन यहाँ पर उन्होंने गलती कर दी, वो ये कर दी कि इंस्टाग्राम पोस्ट के अंदर उन्होंने ग्रेग टाउनली, जो कि एक्चुअली में स्टंटमैन है टॉम हॉलैंड के, उसको टैग कर दिया। यानी andrew garfield का स्टंटमैन टैगिंग टॉम हॉलैंड का स्टंटमैन, यानी Andrew Garfield and Tom Holland एक ही सेट पे मौजूद हैं, जिससे हमें ये पता चलता है। एंड वापस से इसको पता करने के बाद में जब सब लोगों को ये चीज फैल गई ना, सब लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया, उसके बाद उन्होंने अपनी पोस्ट को डिलीट कर दिया। मुझे समझ में नहीं आता गाइस कि आप पोस्ट डालते ही क्यों जब डिलीट ही करना होता है तो, या फिर सोनी वाले मार्वल वाले अपनी बंदूक लेके पहुंच जाते हैं कि तुमने ये क्या पोस्ट कर दिया, इसको फटाफट से हटाओ। और ये एक और हिंट है स्पाइडरवर्स का। एक और पिक्चर हमारे सामने लीक हुई थी जहां पे हम देख सकते हैं कि हमें andrew garfield का सूट पहने हुए एक तरह से एक बंदा दिखता है और काफी लोगों ने ये कहा था कि ये जो बंदा है ये एक्चुअली में andrew garfield का स्टंट डबल है या फिर andrew garfield ही है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक्चुअली में ये जो फोटो है ये स्पाइडरमैन के सेट से नहीं है, ये किसी शो के सेट से है और मुझे नहीं पता कि इसने स्पाइडरमैन का सूट क्यों पहन रखा है, बट स्पाइडरमैन की ऑफिशियल इमेज नहीं है। काफी लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम किया था कि भाई ये देखो फोटो आ गई है, फोटो आ गई है। मैंने अब सोर्सेज से बात की, लोगों से पता किया, मुझे तो कोई प्रूफ नहीं मिला। तो हाँ, ये फोटो अच्छी है, इस पर स्पाइडरमैन में टॉम हॉलैंड का जो सूट है वो देखने को नहीं मिल रहा है, andrew garfield का सूट देखने को मिल रहा है, बट ये spider-man 3 की फोटो गाइस नहीं है। तो ये चीज आप अपने दिमाग से निकाल दो कि एक्चुअली में andrew garfield हमें ऑन the set देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद हमें एक फोटो देखने को मिली थी जहां पर यह पता चला है कि ये सीन होने वाला है इलेक्ट्रो का। यहाँ पे जो सेटअप किया गया था ना, वो किया गया था अमेजिंग स्पाइडरमैन 2 जैसा। अब उस वक्त क्या होने वाला है, इस सीन के अंदर क्या होने वाला है हमें भी कंफर्म नहीं है, बट काफी लोग ये बोल रहे हैं कि जो सेट इमेज हमारे सामने देखने को मिली है ये है इलेक्ट्रो से रिलेटेड, और इलेक्ट्रो इस मूवी के अंदर मल्टीवर्स को खोलने का काम कर सकता है, जो कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि किस तरह से होगा। लोग ऐसा बोल रहे हैं, मैं इस पर बिलीव नहीं करता, बट हाँ इस बात पर जरूर बिलीव है मेरे को कि शायद ये जो सीन है ये इलेक्ट्रो से रिलेटेड हो सकता है, बट मल्टीवर्स खोलना आई थिंक इलेक्ट्रो का काम नहीं होने वाला है। और मल्टीवर्स कौन खोलेगा इसके बारे में भी मैं आपको बताता हूं। बात करें tobey maguire और andrew garfield की, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि andrew garfield ने अपने सीन जो है वो शूट कर लिए हैं, और अब ये खबर आ रही है कि हमारे ओरिजिनल स्पाइडरमैन यानी मिस्टर tobey maguire ने भी अपने जो सीन है वो सारे के सारे शूट कर लिए हैं। अगेन ये नहीं मैं बोलूंगा कि ये चीज कंफर्म है, मुझे सुनने को मिला है ऐसा ऐसा हो सकता है, बट इस बात के बारे में कि उन्होंने एक्चुअली में अपने सीन है वो शूट कर लिए हैं, मैं कोई कंफर्मेशन नहीं कह सकता, सिर्फ और सिर्फ मुझे सुनने को मिला है तो मैं आप लोगों को रिपोर्ट कर रहा हूँ। अब tobey maguire के बारे में बात हम कर ही रहे हैं तो एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा। tobey maguire की जो गर्लफ्रेंड है उन्होंने Spiderman No Way Home के जो कास्ट है यानी मेन कास्ट, जैसे जेंडेया, हमारे नेड लीड्स का कैरेक्टर मिस्टर जैकब बैटलॉन और टॉम हॉलैंड को इंस्टाग्राम पे फॉलो किया। ऐसा हो सकता है कि वो फैन हो इन सब की, लेकिन इसी वक्त क्यों, पहले क्यों नहीं फॉलो किया उनको? और दो मूवी आ चुकी है टॉम हॉलैंड की, तो क्या वो तब फैन नहीं थी? इससे और ज्यादा रूमर ये बढ़ जाता है कि भैया टॉम हॉलैंड की इस मूवी के अंदर हमें tobey maguire देखने को मिलेगी, क्योंकि उनकी गर्लफ्रेंड ने इंस्टाग्राम पे इन तीनों को रिसेंटली फॉलो किया है। और ऐसा क्यों हुआ है ये मुझसे ज्यादा तो आप ही जानते होंगे, तो आप comment सेक्शन में बताना कि इसका क्या मतलब है। इसके बाद अगर बात करें अगली अपडेट की तो गाइस वो ये है कि इस मूवी के अंदर हमें वांडा देखने को मिल सकती है। हम ये बात जानते हैं कि वांडा विजन के एंड में वांडा जो है वो हमारी डार्क होल्ड को पढ़ रही है और उसे टॉमी और बिली की आवाज सुनाई देती है।
तो गाइस ऐसा हो सकता है कि Spiderman 3 यानी कि Spiderman No Way Home की शुरुआत में ही वांडा विजन का जो इवेंट है वो इसके अंदर हमें देखने को मिले, वांडा देखने को मिले और वही रीजन हो मल्टीवर्स के खुलने का। मुझे तो ऐसा ही समझ में आ रहा है कि ऐसा ही हो सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली केविन फाइगी ने कहा था वांडा विजन, Spiderman 3 और डॉक्टर स्ट्रेंज 2 ये सारी की सारी मूवी कनेक्ट है और इससे बढ़िया तरीका नहीं हो सकता इन दिनों कनेक्ट करने का मेरे हिसाब से। तो यहाँ पर मेरे को ऐसा सुनने में मिला है कि वांडा इस मूवी की शुरुआत में अपीयर हो सकती है। साथ साथ बात करें जो लास्ट अपडेट मेरे को मिली है वो ये है कि ये जो मूवी है ये बहुत थोड़ी सी लंबी हो सकती है, मतलब बहुत लंबी नहीं, थोड़ी सी लंबी हो सकती है। प्रीवियस स्पाइडरमैन मूवीज की तरह नहीं होने वाली है, थोड़ी सी बड़ी होगी। साथ साथ ये मूवी 95% जो मूवी है वो स्पाइडर वर्स नहीं होने वाली है, ये होने वाली है सिनिस्टर सिक्स मूवी। और मूवी के एंड होते होते जब सारे के सारे जो विलन है वो आ जाएंगे और मुरारी को अच्छे से धो रहे होंगे, उस वक्त नए स्पाइडरमैन हमारे tobey maguire और andrew garfield देखने को मिलेंगे। और ये जो सीन होने वाला है काफी छोटा सीन होने वाला है और 5% मूवी ही हमें स्पाइडर वर्स के रूप में देखने को मिलेगी। तो 95% ये जो मूवी है अभी भी टॉम हॉलैंड की ही है, क्योंकि ऑब्वियसली काफी लोग ये सोच रहे थे कि अगर tobey maguire andrew garfield आ जाएंगे तो टॉम हॉलैंड को दिखेगा कौन, ऐसा नहीं होने वाला है। 95% मूवी अभी भी टॉम हॉलैंड की है, सिनिस्टर सिक्स पे ये कहानी बेस्ड होने वाली है और 5% ही हमें सीन देखने को मिलेगा tobey maguire और andrew garfield का, जिसके लिए मैं टोटली एक्साइटेड हूँ, क्योंकि 5% देखने को मिले लेकिन देखने को तो मिले, कोई फर्क नहीं पड़ता। सिर्फ टोबी अगर आ भी जाएंगे ना, सिर्फ एक सीन भी देखने को मिल जाएगा ना, वही बहुत है सारे के सारे फैंस को टीज करने के लिए। और उसके बाद ऐसा सुनने में आ रहा है कि यहीं पे मूवी खत्म हो जाएगी और स्पाइडरमैन 4 का जो पार्ट है वो शुरू हो जाएगा और वो हमें देखने को मिलेगा कब, 2023 के अंदर। जी हाँ, लाइव एक्शन स्पाइडर वर्स जो होने वाला है वो होने वाला है स्पाइडरमैन 4 के अंदर, ऐसा मुझे सुनने को मिला है। तो मैं तो ये चाहता हूँ कि Spiderman 3 के अंदर देखने को मिले, लेकिन मेरे हिसाब से tobey maguire की जो प्रेजेंस है वो टॉम हॉलैंड को ओवरशैडो ना कर दे, इसलिए टॉम हॉलैंड को पूरा पूरा स्क्रीन टाइम मिलना चाहिए। स्पाइडरमैन 4 के लिए आप टीज कर दो, I am so excited, क्योंकि Spiderman 3 के अंदर स्पाइडर वर्स शुरू हो जाएगा और स्पाइडरमैन 4 के अंदर उसको कंक्लूड किया जा सकता है आराम से। और ये थी गाइस वो सारी की सारी अपडेट जो मुझे देखने को मिली है। अगर मुझसे कोई अपडेट छूट गई हो या फिर रिसेंटली आपको कुछ पता चला हो तो इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर देना प्लीज, वहां पे मुझे डीएम करो, इस वीडियो के नीचे जाके comment करो, लाइक करो और इस वीडियो के comment सेक्शन में जाके comment सेक्शन में लिख के जरूर मुझे बताना कि Spiderman 3 के अंदर आप क्या देखना चाहते हो। क्या इन लीक से आपको लगता है कि Spiderman 3 के अंदर स्पाइडर वर्स की शुरुआत होने वाली है? comment सेक्शन खुला है मेरी जान, वहां पर जाके जरूर comment करना। Thank you so much for watching this video guys. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.